लगभग 18 साल हो गए ये कहते हुए भी और सुनते हुए भी, लेकिन बात आज भी सच है कि माही मार भी रहा है और माही जीत भी रहा है।
बजाओ ताली।
नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak, Run Tantra में आपका स्वागत है। कल की वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि किस तरीके से 1430 दिन बाद बेंगलुरु की टीम चिन्ना स्वामी वापस पहुंची थी। अब एक और नंबर याद कर लीजिए, 1426, 1426, ये वो दिन है जिसके बाद महेंद्र सिंह धोनी की चेन्नई वापस Chepauk पहुंची और सिर्फ पहुंची नहीं, पहुंचा दिया, अपने फैंस को सातवें आसमान पर पहुंचा दिया। स्टार्टर्स में Ruturaj Gaikwad और कॉनवे ने पूरा बुफे लगा दिया। ऐसा बुफे लगाया कि उसके बाद पेट भर गया था लेकिन नीयत नहीं भरी। मेन कोर्स में आई अंबाती रायडू और शिवम दुबे की पारियां, लेकिन सब बेकार हो जाता है अगर महेंद्र सिंह धोनी मुंह मीठा ना कराते तो। चेन्नई का एडॉप्टेड बेटा 1426 दिन बाद अपने घर पहुंचा था और इसको सेलिब्रेट कैसे किया? पहली ही गेंद पर छक्का लगाकर, इसके बाद एक और छक्का लगाया और फिर घर वापसी में मैच जीता। मतलब हर तरफ से फायदा ही फायदा। बिल्कुल ऐसा ही फायदा आपको हो सकता है आज के गुजरात वर्सेस दिल्ली मैच में अगर आपने My11Circle App पर अपनी टीम बनाई तो। और अगर आपकी टीम जीत गई तो सेकंड प्राइज में एक करोड़ रुपए। सोचो फर्स्ट प्राइज कितना बड़ा होगा। लेकिन अगर हार भी गए तो भी आपका फायदा होगा, लेकिन कैसे ये वीडियो में मैं आगे बताऊंगा। लेकिन बात करते हैं फिलहाल Lucknow वालों की। Lucknow वालों ने टॉस जीता, चेन्नई को पहले बैटिंग करने उतार दिया। KL Rahul ने यह बोला कि वो चाहते हैं कि स्कोर कितना भी बन जाए, उनके सामने एक टारगेट हो जिसके हिसाब से चेज किया जाए। Ruturaj Gaikwad और कॉनवे ने उनकी इच्छा पूरी करने की ठान ली। जब से चेन्नई की नई नवेली टीम बनी है तब से उनके होम ग्राउंड में मैच नहीं हुआ था। यानी Ruturaj Gaikwad, जिनको भविष्य में चेन्नई का कप्तान कहा जा रहा है, उनका अपने होम ग्राउंड पर यह पहला ऑडिशन था और भाई साहब ऐसा ऑडिशन दिया कि ब्लॉकबस्टर पिक्चर में डेब्यू करा दिया। पिछले मैच में ऋतुराज अपनी सेंचुरी बनाने से चूक गए थे। ऐसा लग रहा था कि उसकी कसर अब की बार निकाल देंगे। एक तो ऋतुराज के शॉट देखकर बड़ा मजा आता है, उनका एक भी शॉट लप्पेबाजी वाला नहीं होता, सारे सीधे बल्ले से खेले हुए। बस फर्क यह था कि पिछली बार Ruturaj Gaikwad हवा में शॉट कम मारते थे, अब की बार उन्होंने रिस्क लेना ज्यादा कर दिया है। पिछले मैच में नौ छक्के मारने के बाद उन्होंने कल फिर चार लगाए, एक बार फिर हाफ सेंचुरी लगाई, इकतीस गेंदों में सत्तावन रन बनाए। लेकिन उनके आउट होने से पहले वो कॉनवे के साथ 110 की ओपनिंग पार्टनरशिप दे गए। कॉनवे ने भी सैंतालीस की बढ़िया पारी खेली, लेकिन चेन्नई एक्सप्रेस पर ब्रेक लगाया Lucknow के रवि बिश्नोई ने, जिन्होंने तीन विकेट लिए। हालांकि शिवम दुबे और अंबाती रायडू ने छोटी छोटी लेकिन बढ़िया पारियां खेली। नतीजा चेन्नई 200 के पार पहुंची। लेकिन असली मजा तो तब आया जब धोनी भाई क्रीज पर आए। इकतालीस साल का एक खिलाड़ी जिसने चार साल पहले इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कह दिया था, एकदम आखिरी ओवर में अपनी टीम के लिए खेलने आया था और उसने किया क्या, इस टूर्नामेंट के पर्पल कैप होल्डर को पहली ही गेंद पर छक्का लगाया। अगली गेंद जो कि एक सौ इक्यावन किलोमीटर प्रति घंटे की बाउंसर थी, उस पर और भी लंबा छक्का मारा और इस टूर्नामेंट में अपने 5000 रन पूरे कर लिए। याद रहे कि धोनी के 5000 रन टॉप ऑर्डर में नहीं आए हैं, ये रन उन्होंने आखिरी ओवर में नीचे बल्लेबाजी करके बनाए हैं। खैर धोनी रिकॉर्ड से परे हैं। अगर आपने कल टॉस से लेकर उनकी बल्लेबाजी तक चेन्नई में शोर सुना होगा तो आपको ये बात समझ आई होगी। चेन्नई ने 20 ओवर के बाद 217 रन का अच्छा खासा स्कोर बना डाला। ऐसे ही आप भी अपनी लाइफ झिंगा लाला कर लो, क्योंकि आपको पता है आज के गुजरात वर्सेस दिल्ली मैच में मैं आपके लिए लेकर आया हूं बाजीगर कॉन्टेस्ट। अब देखो, ये बात तो सभी को पता है कि My11Circle App पूरे टूर्नामेंट के हर मैच में मेगा कॉन्टेस्ट जीतने पर सेकंड प्राइज में एक करोड़ दे रही है। फर्स्ट प्राइज तो हम सब गेस कर ही रहे हैं कि कितना होगा, लेकिन आप में से बहुत सारे लोग मेरे से ये पूछोगे कि raunak भाई हारने पे क्या मिलेगा, हार गए तो हमारी तो एंट्री फीस गई, तो ले लो भैया, उसका इंतजाम भी कर दिया है। My11Circle App वालों ने बाजीगर ऑफर एक्टिवेट कर दिया है, यानी पहले मैच में खेलते हुए अगर आप हार भी गए तो आपकी पूरी एंट्री फीस वापस मिलेगी, यानी पहली बार में फेल तो कोई दिक्कत नहीं, दोबारा खेल। याद रखिए ये कॉन्टेस्ट सिर्फ मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए है और जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है ना वहीं से एक्टिवेट होगा, तो फटाफट से My11Circle App को डाउनलोड कर लो। मेरा कूपन कोड लगाकर पहले डिपॉजिट पे 20% एक्स्ट्रा रियल कैश भी मिलेगा और 1500 का ज्वाइनिंग बोनस तो है ही। बस एक चीज याद रखिएगा कि इस खेल की आदत लग सकती है और इसमें वित्तीय जोखिम संभव है, इसलिए प्ले रिस्पॉन्सिबली। अब जरा बात कर लेते हैं Lucknow की इनिंग की। जब 218 का टारगेट हो तो समझ लीजिए कि स्टेडियम में जो जनता बैठी है वो Dhoni की झलक के लिए ही बैठी है, क्योंकि सबको यही भरोसा है कि 218 थोड़ी ना बन जाएंगे। लेकिन काइल मेयर्स ने इन मुंगेरी लाल के हसीन सपनों को थोड़ा सा हिला डाला। भाई ने अकेले दम पर Chennai में बैठे चालीस हजार लोगों की बोलती बंद कर दी। ऐसा लगा कि सबके मुंह में गम लग गया है, लेकिन उनके मुंह पर गम नहीं, दिल में गम था। जब तक मेयर्स खेल रहे थे ऐसा लग रहा था कि Lucknow वाले जल्दी से मैच रफा दफा करके Chennai के बीच पर चिल करेंगे, और असल में मेयर्स मूड बिल्कुल ऐसे ही बना कर आए थे। शुरू की जो तोड़ाई थी ना, उसकी वजह से एक बार को तो लगा कि Dhoni की होम कमिंग मेयर्स अकेले दम पर बर्बाद कर देंगे, लेकिन Dhoni भाई जयकांत शिकरे हैं और Chepauk उनका गांव है, उनको इस ग्राउंड का चप्पा चप्पा या यूं कहें कि कण कण पता है। यही वजह है कि जब पांच ओवर में अस्सी रन बन गए तो उन्होंने छठा ओवर मोइन अली को दिया और यही चीज गेम का टर्निंग पॉइंट बन गई। मोइन अली ने मेयर्स को आउट किया और फिर उसके बाद अपने स्पेल में चार विकेट लेकर निकले, जिसमें KL Rahul, कृणाल पंड्या और स्टोइनिस का विकेट भी शामिल था। इसके बाद Lucknow की उम्मीद सिर्फ निकोलस पूरन थे, जिन्होंने अट्ठारह में बत्तीस बनाए, लेकिन बेन स्टोक्स ने कैच लेकर उनको भी चूरन चटा दिया और Chennai की जीत की राह खोल दी। आखिरी ओवर में मार्क वुड ने चौका लगाकर Lucknow का स्कोर दो सौ पांच पहुंचा दिया, लेकिन बारह रन से मैच जीतकर Chennai ने पॉइंट्स टेबल में अपनी एंट्री कर ली है। Dhoni भैया की हो गई वाह वाह, लेकिन क्या दिल्ली वाले आज के मैच में एंट्री कर पाएंगे पॉइंट्स टेबल में, या फिर हार्दिक पांड्या की गुजरात दो में दो जीतकर पॉइंट्स टेबल में टॉप पर चली जाएगी? इस मैच का पूरा प्रीव्यू हम आपको आज दोपहर वाली वीडियो में बताएंगे और उसमें हम आपको My11Circle App की टीम बनाकर भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया उस पर क्लिक करके इस ऐप को जरूर डाउनलोड करना। तो दोपहर को मिलते हैं एक कड़क वीडियो के साथ यहीं पर। जाने से पहले चैनल सब्सक्राइब करके जाना और कमेंट करके बताना कि वीडियो आप देख कहां से रहे हैं। Thank you for watching. Dhoni भाई ने तो मजे दिला दिए भाई साहब, फुल फील। जय हिंद, मिलते हैं दोपहर को।